बुद्ध पुन्यमा साल का सबसे अधबुद और अकर्षक आयोजिन वारनसी में धूमधाम से मनाया जा रहा है यहां की भक्ती, अध्यात्म और प्राचीन परंपराओं के द्रिश्य देख आप दंग रहे जाएंगे सबसे खास बात हम आपको दिखाएंगे भगवान बुद्ध के पवित्र अस्ती कलश के दुरलब दर्शिन इसे मिस करना नामुम्किन है पवित्र गंगा के तट पर हजारों की संख्या में लोग पवित्र स्नान के लिए एकत्र हुए यहां की उर्जा जबरदस्त है क्यूंकि लोग मानते हैं कि इस पवित्र जल में डुपकी लगाने से उनकी आत्मा शुद्ध हो जाती है लेकिन ये तो बस शुरुवात है अब कुछ वास्तव में दुरलब और अदभुद के लिए तैयार हो जाईए हम पहुँची है सारनात जहां भगवान बुद्ध के पवित्र अस्थी कलश के दर्शन होंगी साल में केवल दो दिन सिर्फ पाँच घंटे के लिए भक्तों को ये अद्वित्य मौका मिलता है चलिए देखते हैं ये विशेश द्रिश्य यहां हजारों बौद अनुयाई कतार बद होकर भगवान बुद्ध के अस्ति कलश के दर्शन कर रहे हैं ये कलश हजारों साल पुराना है जिसे आज भी संभाल कर रखा गया है इस द्रिश्य को देखकर बौद अनुयाई अत्यंत प्रसन है और शाम को सारनाथ का महाबोधी मंदिर हजारों दियों से जगमगाएगा ये नजारा तो देखने लायक होगा महाबोधी सोसाइटी ओफ इंडिया से जुड़े जीना अनंद ने बताया कि आज पूरे सारनाथ में विभिन आयोजन हो रही है इस दोरान भंडारे के साथ यात्रा भी निकाली गई और शाम को संभूष्ठी का आयोजन होगा इतना ही नहीं शाम को हजारो दियों के साथ सारनाथ का महाबोधी मंदर भी जगमग होगा लोकलेटीन के लिए वारनसी से अभिशेग जयसवाल की रिपोर्ट